आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास भी है कोई भी सैमसंग का फ़ोन और यहाँ पर आपके फ़ोन के राइट साइड में कॉर्नर में नीचे की तरफ इस तरह से आपको एक आइकन शो होता है, यानी कि मैन आइकन शो होता है, तो आप इसे कैसे यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इसे रिमूव करने के लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन देखने को मिलेगा Accessibility के नाम से। आप यहाँ पर Accessibility पर क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगा इस तरह का। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो सेटिंग्स ओपन करने के बाद राइट साइड में सर्च बार पर क्लिक करिए। यहाँ पर आप टाइप कर दीजिए Accessibility. तो आप इतना टाइप करेंगे तो आपके सामने नीचे की तरफ ये ऑप्शन आ जाएगा कुछ इस तरह से, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो इस पर आप क्लिक करिए। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा नीचे एडवांस सेटिंग्स, एडवांस सेटिंग्स पर आप क्लिक करिए। उसके बाद आपको ऊपर शो होगा Accessibility Button. यहाँ पर आप Accessibility Button पर क्लिक करिए। यहाँ से आपका ये एक्सेसिबिलिटी सेलेक्ट होगा, तो इस पर आप क्लिक करके इसे अनटिक कर दीजिए। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ से वो बटन हट जाएगा, यानी कि रिमूव हो जाएगा। तो इस तरह से आप ये प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।